TheTestingAcademy Hindi में आपका स्वागत है गाइज। और आज हम पहुँच चुके हैं डे फोर पे, जिसके अंदर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि HTTP methods कैसे काम करते हैं। और HTTP methods पहले मैं बता दूं कि बहुत इंपॉर्टेंट है api testing के लिए। अगर आप api testing with rest assured या postman से सीखना चाहते हो, राइट, तो आपको HTTP methods को अच्छे से समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको सारे HTTP method जितने होते हैं, GET, PUT, POST, DELETE, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है पांच, उनको अच्छे से सिखाऊंगा। और उनको हम postman में भी एक बार रन करके देखेंगे कि कैसे वो HTTP method काम करते हैं, और उन्हीं को का ऑटोमेशन जो है वो हम बाद में फ्यूचर में rest assured के थ्रू भी करेंगे, ठीक है। तो पहले हम HTTP methods को अच्छे से समझ लेते हैं, ठीक है। तो जंप करते हैं स्लाइड्स पे। ऑलराइट, तो ये रही स्लाइड्स, ठीक है। इसका लिंक मैं आपको ऑलरेडी दे दूंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में सारे मिल जाएंगे। S Z dot live slash Hindi R Hindi R A, वहाँ पे आपको पूरा ये आ, पूरा ये पेज मिल जाएगा जिसके अंदर सारे स्लाइड्स और यूट्यूब के सारे लिंक्स हैं, आप एक एक करके देख सकते हैं, ठीक है। तो पहले स्टार्ट करते हैं कि आप क्या करने वाले, पढ़ने वाले हैं इस वीडियो के अंदर HTTP methods के बारे में, ठीक है। प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने डिस्कशन किया था कि HTTP के डिफरेंट मेथड्स हैं जिसके थ्रू आप क्लाइंट जो है वो सर्वर के साथ कम्युनिकेट करता है, ठीक है। वो हो सकता है GET, PUT, POST, कुछ भी हो सकता है, कोई भी मेथड हो सकता है, राइट। तो एक एक करके समझते हैं। <clears throat> सबसे पहला जो मेथड आता है ना, उसका नाम है GET method. GET method, ठीक है। Get basically it's it is used to retrieve all the resources in a collection and can can be cached. Basically का मतलब है कि अगर मान लो आपको कोई चीज़ GET करनी है, आपको कोई HTML page GET करना है, जब आप फॉर एग्जांपल अगर आप Google dot com, Bing dot com open करते हो ब्राउज़र में, राइट, तो आप basically HTML page को GET करते हो उस समय, आपको वो चाहिए ना, है ना। जैसे कि मान लो मैंने आप यहाँ पे गूगल डॉट कॉम खोला, ठीक है, और हम side by side developer tools भी खोल लेते हैं। विंडो इसके अंदर शॉर्टकट होता है एफ ट्वेल्व इसका, वैसे आप यहाँ से तीन डॉट मोर टू मोर के बाद डेवलपर टूल्स पे भी क्लिक कर सकते हो, कमांड शिफ्ट आई भी शॉर्टकट है, ठीक है। अब मैंने यहाँ से इसको DELETE कर दिया, अब मैं खोलूँगा गूगल डॉट कॉम, तो देखो ये रिक्वेस्ट गई है, ठीक है, और इसका देखो रिक्वेस्ट मेथड क्या है, पो GET, ठीक है। तो बेसिकली हम एक HTML page को GET कर रहे हैं। अगर आप इसको प्रीव्यू करके देखोगे तो आपको यहाँ पे पूरा इन्फॉर्मेशन दिख जाएगी, ठीक है। तो इसी को हम GET कहते हैं। Get get request remain in the browser history and bookmark. अब ऑफकोर्स इसको हम बुक मार्क कर सकते हैं, हिस्ट्री में रहेगा ये पूरा क्योंकि हम GET कर रहे हैं, ठीक है। Get request should never be used when dealing with a sensitive data. अब बेसिकली ये कि अगर आप मान लो uh, एक बैंक की वेबसाइट यूज़ कर रहे हो, ठीक है, बैंक की वेबसाइट्स वगैरह जनरली जो है वो post method यूज़ करती हैं, ठीक है, क्योंकि उसके अंदर सेंसिटिव डेटा जो है वो दिखाई नहीं देता। GET का ये मतलब है कि बेसिकली अगर आप एक, अब हम एक डमी वेबसाइट खोल लेते हैं, request dot in slash dot in, sensitive data basically क्या क्या कह रहे हैं, ठीक है, इसको हम बंद कर देते हैं।
ठीक है, ये एक वेबसाइट है जो कि फेक api प्रोवाइड करती है, ठीक है। अब इसमें क्या है, मान लो हमने ये ये, ये यूआरएल खोला, ठीक है, इसको मैं खोल लेता हूँ अच्छे से, ये, ठीक है। अब इसको यूआरएल को देख समझने की कोशिश करूँ आप, जो मैं आपको अच्छे से समझा रहा हूँ। पहले तो आपकी HTTP protocol है, सिक्योर प्रोटोकॉल है तो एच टी पी पी एस है, ठीक है। अब ये आपकी मेन डोमेन है, ठीक है, जिसके, जिसकी एक डी, अगर ये डोमेन नेम सर्वर पे जाएगा तो वहाँ पे एक आईपी होगी। उसके बाद आपका ये देखो ये है पाथ पैरम्स, फिर उसके बाद आपके देखो यहाँ पे आ गए ये क्वेरी पैरम्स। आप क्वेरी पैरम्स बेसिकली ये कह रहा है कि रिक्वेस्ट डॉट इसमें जाके api फोल्डर के अंदर जाके यूपीआई फोल्डर, यूज़र फोल्डर के अंदर जाके पेज नंबर टू का डेटा दो मुझे। तो ये पेज नंबर टू का डेटा आपको जेसन में मिल रहा है, ठीक है। ये बेसिकली यूआरएल को समझना इसको कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि अगर सेंसिटिव डेटा का मतलब है कि मान लो मैं यहाँ पे फिर से एक वो बनाता हूँ and password equal to foo bar, ठीक है, मान लो आप ये मान लो ये डालता, तो ये जो सेंसिटिव डेटा है ये ऑलरेडी आपको ब्राउजर, ब्राउजर में दिख जाएगा, ठीक है। तो ये, ये कह रहे हैं कि यही GET Request जो है ना वो सेंसिटिव डेटा के लिए नहीं यूज़ करनी चाहिए इसीलिए, ठीक है। और इसकी लेंथ रिस्ट्रिक्शन भी होती है, मतलब आप अगर मान लो यहाँ पे है और अब ये जो एक लेंथ होती है पर्टिकुलर लेंथ के बाद ये नहीं काम करेगा, ठीक है, तो आप उतना डेटा नहीं भेज सकते। तो ये सिर्फ रिट्रीव ऑफ इंफॉर्मेशन, ये रिट्रीवल है इंफॉर्मेशन का बस। तो इससे आप सिर्फ और सिर्फ वेब पे रिट्रीव कर सकते हो, फाइल रिट्रीव कर सकते हो, जेसन रिट्रीव कर सकते हो ब्राउज़र के थ्रू, और कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये GET है। अब इसको एग्जांपल हम यहाँ देख लेते हैं कि GET पोस्टमैन में कैसे करना है, ठीक है। पोस्टमैन डाउनलोड कर लेना, यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट आपको मेथड सारे मिल जाएंगे, HTTP method, इतने सारे मेथड हैं, ठीक है। पर इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट है get, post, put, patch, delete, ऊपर के बस, बाकी सब ऐसे ही ऑप्शनल बकवास, कोई मतलब बहुत कम यूज़ होते हैं, बकवास तो नहीं है। <laughs> अब आपने यहाँ पर डाला गूगल डॉट कॉम, देखो कहानी क्या होती है। अब आप ब्राउज़र से नहीं डाल रहे हो, अब आप पोस्टमैन का यूज़ कर रहे हो, ठीक है। अब आप पोस्टमैन का यूज़ करोगे तब भी देखो प्रीव्यू में देखो वो गूगल डॉट कॉम का पेज ही आया था, जिसको आपका ब्राउज़र अच्छे से दिखा रहा है। असल में ये एक पेज ही भेजता है। अगर आप प्रिटी फॉर्म में देखोगे तो ये एक एच टी एम एल पेज है, देखो उसने एक एच टी एम एल पेज भेजा हुआ है, ठीक है। एच टी एम एल पेज पता लगाने का तरीका यही है, यहाँ पे एच टी एम एल लिखा होता है, डॉक टाइप एच टी एम एल लिखा होता है, फिर हेडर है, फिर बॉडी है और एच टी एम एल खत्म है, ठीक है। अब आप एक चीज़ देखो, यहाँ पे हेडर्स कुछ ऐड हुए थे जो मैंने आपको बताया था लास्ट टाइम भी, मेटा इन्फॉर्मेशन है जिसके अंदर ये हेडर बता रहा है कि होस्ट क्या है, कनेक्शन टाइप क्या है, ठीक है, थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन है। बाकी जो हम मेन चीज़ देख रहे हैं ये GET method, ठीक है, उस हिसाब से। अब यहीं पे आप पैरम्स, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे आप पैरम भी लगा सकते हो, जैसे A is equal to B, तो देखो यहाँ पे पैरम चिपक गया अपने आप।
ठीक है। और अगर आप path पैरम चाहते हो तो आप स्लैश करके भी लगा सकते हो। अब ये यूआरएल बेसिकली काम तो नहीं करेगा, यहाँ पे देखो एरर आ जाएगा क्योंकि एग्जिस्ट नहीं करता, तो आपको ये 404 स्टेटस कोड भी देगा, ठीक है। अब स्टेटस कोड वाला कंसेप्ट भी याद आया आपको, 404 मतलब Google dot com slash path is equal to कहीं एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो वो आपको एरर दे देता है, ठीक है। अब आपको GET कॉल समझ में आई हो क्या है, ठीक है। चलो अच्छे से समझते हैं POST कॉल को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर ये समझ ली तो सब समझ लिया, बढ़िया बढ़िया मोस्टली, ठीक है। इसी वेबसाइट को वापस आते हैं, इस वेबसाइट को, ये डमी वेबसाइट है, इसी को यूज़ करेंगे हम। इसके अंदर आप जाओ POST पे, ठीक है, और ये है यूआरएल जहाँ पे हम मारेंगे। पहले समझ लेते थोड़ी थ्योरी। POST बेसिकली यूज करा जाता है न्यू resource बनाने के लिए। अब resource क्या है, आप मेरे से मुझे भी तो पूछोगे प्रमोद ये बार बार resource resource बोलो, resource क्या चीज़ है? तो होता क्या है api में क्या हो रहा है, ये क्लाइंट है, ये सर्वर है। क्लाइंट सर्वर पे नया resource बनाना चाहता है, मतलब वो चाहता है कि स्टूडेंट रिकॉर्ड बना, मान लो यहाँ पे डीबी है, ठीक है। अब डीबी में मैं चाहता हूँ कि स्टूडेंट रोल नंबर 1 पे प्रमोद बैठ जाए, रोल नंबर 2 पे लक्की बैठ जाए, रोल नंबर 3 पे अमित आ जाए, ठीक है। इस एग्जाम्पल को याद रख लिया। अब ये स्टूडेंट का रिकॉर्ड है। अब कल को हो सकता है कि ये मांगे कि मुझे रोल नंबर 3 दो, क्लाइंट माँगता है, तो आप क्या करोगे, ये जब मांगेगा तो ये GET कॉल मांगेगा, GET से मांगेगा, है ना। और जब ये नया बनाना चाहता है, कहता है कि चलो रोल नंबर 4 बना दो रुचिका, कोई भी नाम से, ठीक है, तो ये क्या करेगा, अब इसको नया resource बनाना है, मतलब नया कुछ बनाना है वहाँ पे, है ना, तो उसको हम नया resource कह देते हैं। हो सकता है कि वो स्टूडेंट बनाना चाहता हो, हो सकता है वो फाइल बनाना चाहता हो, हो सकता है वो जेसन अपलोड करना चाहता हो, तो कुछ भी कर सकता है वो। तो resource इसलिए जेनेरिक टर्म बोला जाता है। तो क्रिएट ए न्यू resource जब भी चाहोगे आप तो POST कॉल का यूज़ करोगे, ठीक है। POST के नेवर भी कैश, इसको कैश नहीं किया जा सकता, ये ब्राउज़र में दिखता ही नहीं है POST कॉल, ठीक है। तो इसको अगर आप आ, POST कॉल बहुत सारी ऐसी होंगी जो आपको दिखेंगी नहीं POST कॉल, ठीक है। Post request can not be bookmark, इसको बुक मार्क नहीं कर सकते। There is no restriction on data length, कितना भी डेटा भेज लो इसमें, ठीक है। अब मैं आपको एग्जांपल बताता हूँ POST कॉल का, सबसे सिंपल जो आप बचपन से यूज़ कर रहे हो। आप फेसबुक पे लॉगिन करते हो, यूज़र नेम पासवर्ड, ठीक है। अब एक बार बताओ, क्या आप GET method यूज़ कर सकते हो? GET method तो फेसबुक का पेज करने खोलने के लिए होगा, ठीक है, पर आपको अब POST करना पड़ेगा डेटा अपना, थोड़ा सा डेटा POST करोगे तभी तो वो ऑथेंटिकेट करेगा आपको, है ना। तो राइट क्लिक करो, अपना शॉर्टकट दबाओ कंट्रोल शिफ्ट आई, ठीक है। नेटवर्क टैग खोल के रखो अच्छे से। अब लॉग इन करे पे क्लिक करो, देखो क्या होता है चमत्कार। यहाँ देखो क्या हुआ, इसको थोड़ा सा ऊपर करो, ये सबको इग्नोर करना। यहाँ पे देखो क्या हुआ, अच्छा भाई, ठीक है। देखो यहाँ पे POST कॉल गई जिस पे रीडायरेक्शन हुआ है वैसे तो थोड़ा सा, पर आप ये देखो कि यहाँ पे यूज़र नेम पासवर्ड जो है मेरे कहीं तो गए होंगे, ये देखो ईमेल गया, ठीक है, और पासवर्ड इसने छुपा लिया, इसने बेसिकली पासवर्ड को थोड़ा इंक्रिप्ट कर लेता है, फेसबुक है सिक्योर तो करेगा ही कुछ कुछ। तो फॉर्म डेटा में POST करा इसने, आप क्या करा, फेसबुक के सर्वर पे मेरा यूज़र नेम पासवर्ड फेंक के मारा, POST कर दिया, जैसे POST एनवलप में डाल के POST नहीं कर देते, POST कर दिया। अब उसने मेरे को बोला कि हाँ ये तो बहुत सही है, सही वैलिड बंदा है, उसने लॉगिन कर दिया मुझे बाद में। उसके बाद देखो GET कॉल में उसने पेज दे दिया कि हाँ भाई ये ऑथेंटिकेटेड पेज है, यहाँ पे जाके देख लो तुम, ये सब पेज आ गए, ठीक है। तो ये POST हो गया रिक्वेस्ट। अब इसको आप इसको पोस्टमैन में कैसे मारोगे, सिंपल एग्जांपल देखिए, मान लो ये यू ये यू आर एल है हमारा, ठीक है। ये यू आर एल कहता है कि api स्लैश यूज़र पे जब आप POST कॉल मारोगे, अब आपको POST कॉल में मैंने बताया था आपको डेटा भेजना पड़ेगा, कुछ तो भेजोगे, resource नया बनाना है ना। तो यहाँ पे देखो इन्होंने ऑलरेडी आपको जेसन दे रखी है टेस्ट करने के लिए। अब आप इसको रॉ पे क्लिक कर लो, ठीक है, और यहाँ पे इसको कर दो जेसन पे। अब मैं एग्जांपल बताता हूँ आपको, ये सारे ऑप्शन बता देता हूँ एक बार अच्छे से। आपने पोस्टमैन वाली सीरीज़ नहीं देखी ना तो इसीलिए आपको दिक्कत हो रही है, वरना पोस्टमैन वाली सीरीज़ देखी तो आपको समझ में आता ही है। तो इसमें क्या है कि नन तो मतलब है कि कुछ भी आप बॉडी जो है खाली भेज रहे हो, ठीक है। Form data, form data basically क्या होता है, जो एच टी एम एल फॉर्म्स हैं, एच टी एम एल फॉर्म में बेसिकली आपने जब भी, अभी आपने जो ये फॉर्म ही देखा था तो आपने फेसबुक पे लॉगिन करने से पहले ये फॉर्म डेटा ही था। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसने फॉर्म डेटा भेजा था, ठीक है। ये एक फॉर्म है, कैसे पता लगा फॉर्म है प्रमोद? राइट क्लिक करो, इंस्पेक्ट करो, इसको पकड़ो यहाँ से, देखो फॉर्म स्लैश फॉर्म टैग है ना, तो ये फॉर्म है एक, तो ये फॉर्म डेटा हो गया। ये हो सक, ये होता है एनकोडेड फॉर्म, ठीक है, और कुछ नहीं है। रॉ मतलब अभी बस रॉ जेसन भेज रहा हूँ मैं डायरेक्टली। बाइनरी मतलब फाइल भेजोगे आप अपलोड करके कुछ भेजना चाहते हो तो। ग्राफ क्यूएल नया कॉन्सेप्ट है, वो मैं आपको बाद में बताऊंगा अच्छे से, ठीक है। तो अभी हम रॉ भेज रहे हैं, मैं भेज रहा हूँ नए नेम इक्वल टू मोर्फस, इसको कर देते हैं प्रमोद, ठीक है। और यहाँ पे इसका जॉब है, जॉब है ये बेचारा एस डेट है, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि ये POST कर रहा हूँ मैं डेटा, अब ये यूज़र बन जाना चाहिए सर्वर पर, इनके सर्वर पे, रिक्वेस्ट डॉट इन पे, है ना। तो देखो क्या होता है, अब इन्होंने बना दिया, बहुत खुशी खुशी बना दिया, इन्होंने मेरे को आईडी भी रिटर्न दे दी कि इस आईडी पे ये है, ठीक है। तो इनका अगर आप देखोगे यहाँ पे डायरेक्टली डाल के तो ये आपको देखो डेटा भी दिखाएगा। अगर आप यहाँ पे GET कर लो, चलो अभी तो खाली दे रहा है बेचारा, पर ये एग्जाम्पल आपको समझ में आ गया कि इसको हटा दो वैसे तो, कि ये POST कर पाया है यहाँ पे, ठीक है। और इसने ये बता दिया कि कब क्रिएट हुआ, और ये इसकी आईडी है, आईडी भी दे दी उसने मुझे, ठीक है। तो इस, इसको कहते हैं POST करना।
PUT क्या चीज़ है? अब PUT क्या है, POST का भाई है एक तरह से, ठीक है। अब हो सकता है कि आपको आ, PUT क्या कहता है कि PUT PUT से फाइल और resource है स्पेसिफिक यूआरएल। वो स्पेसिफिक यूआरएल पे क्यों डाल रहा है? क्योंकि अब मान लो आपको प्रमोद जो था ना उसको अपडेट करना है। मान लो आप चाहते थे कि ओहो प्रमोद का नाम तो प्रमोद नहीं था, उसका नाम तो था दत्ता, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, अब आप PUT Request यूज़ करोगे, उसमें आप यहाँ पे दत्ता भेज दोगे, ठीक है। लेकिन इसके अंदर यूआरएल के अंदर आपको बताना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसे तो बताओगे कि वो कौन सा यूआरएल था, क्या आईडी थी उसकी। तो जनरली क्या होता है, वो एक path पैरम की तरह आईडी डाली होती है उन्होंने, तो 427 थी एग्जाम्पल, ठीक है, एग्जाम्पल वो आईडी थी, उस हिसाब से आपको फिर सेंड की दबा देनी है। अभी ये क्या करेगा, आपको अब बता देगा कि हाँ भाई अपडेट हो गया, अब उसका नाम हमने दत्ता कर दिया 427 का, ठीक है, यहाँ पे। और इसका देखो स्टेटस कोड भी टू थाउजेंड दो सौ है, तो सब मस्त चल रहा है। तो ये हमने PUT करा, ठीक है। पर इसने ना PUT में ये क्या है, ये भी अपडेट कर दिया होगा, तो पर अब ये भी अपडेट कर दिया, ये भी कर दिया। PATCH जो है ना, PATCH बेसिकली होता है छोटा छोटा। अब इसमें क्या है, सिर्फ आप नाम अपडेट करना चाहते हो कि नहीं दत्ता तो था ही नहीं, उसका नाम तो सिर्फ लक्की था, ठीक है। तो PUT और PATCH जब भी होंगे तो आपको आईडी बतानी पड़ेगी, किसको अपडेट करना है, कौन से स्टूडेंट को अपडेट करना है, कौन से यूजर को अपडेट करना है, ठीक है। अब मैं सेंड करूंगा तो ये सिर्फ नेम अपडेट करेगा उसका, ठीक है। तो PATCH करता है सिंगल फील्ड की अपडेट, PUT करता है पूरा का पूरा वो ब्लॉक अपडेट कर देगा, नेम भी अपडेट कर देगा, एस डेट सब कुछ अपडेट कर देगा। POST बेसिकली क्रिएट करने के लिए यूज होता है, ठीक है। PUT भी क्रिएट कर सकता है अगर एग्जिस्ट नहीं करता है। तो इसको एग्जांपल अच्छे से फिर से समझाता हूँ। स्टूडेंट मान लो रोल नंबर 1 2 3 है, ठीक है। आप चाहते हो कि थर्ड वाले, थर्ड जो यूज़र है उसका नाम है अमित, आप चाहते हो क्योंकि तीन बने हुए हैं, अब आप चाहते हो कि चौथा रोल नंबर बनाया जाए, तो आप क्या यूज़ करोगे, POST को, क्योंकि आपको नया बनाना है। अब आप चाहते हो चार बन गए, ठीक है। अब चौथे को आप अपडेट करना चाहते हो, उसका सारा, हर, हर सारी फील्ड अपडेट करना चाहते हो, उसका नाम, रोल नंबर वगैरह सब कुछ अपडेट करना है, आपको PUT कॉल यूज़ करनी पड़ेगी और आपको रोल नंबर भी बताना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर आप चाहते हो सिर्फ नाम अपडेट करना तो आप PATCH यूज़ करोगे, ठीक है, और लेकिन उसका रोल नंबर भी बताना पड़ेगा यूआरएल में यहाँ पे, ठीक है। सिमिलरली DELETE है, DELETE तो बहुत आसान है, डायरेक्टली यहाँ पे आप मार दो, इसमें कुछ भेजने की जरूरत भी नहीं, ठीक है, डायरेक्टली DELETE कर दो तो वो आपको टू थाउजेंड नो कंटेंट दे देगा और वो फोर ट्वेंटी सेवन मतलब चार रोल नंबर की जो भी है उसको DELETE कर देगा। DELETE करने के लिए भी आपको आईडी चाहिए, है ना। सिर्फ एक POST ही है जिसके अंदर आपको आईडी नहीं चाहिए क्योंकि आप नया बना रहे हो उसको। यहाँ पे आपको पांचों समझ में आ गए, आई होप बहुत अच्छे से। PATCH basically update a partial resource when, uh, when you only need to update one field, अगर आपको एक ही अपडेट करनी है तो, ठीक है।
DELETE, DELETE a resource option मैंने आपको बताया था, it basically return all the HTTP methods. ये सारे HTTP methods जनरली ये सपोर्ट नहीं करते, जैसे मैं अभी आपको यहाँ पे भेजूंगा तो ये देख लेते हैं, हाँ ये दे रहा है। तो ये बताता है, जैसे मैंने ऑप्शन भेजा और यहाँ पे ये भेजा मैंने, आप इसको डायरेक्टली मान लो ये भेजते, ठीक है। तो ये बता रहा है देखो यहाँ पे कि ये मैं GET हेड को ये सारी HTTP method सपोर्ट करता हूँ। ये भी एक तरीका है चेक करने का, ठीक है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा HTTP methods, ठीक है। इसको चेक करने के लिए आप ये वाली एक बहुत अच्छी वेबसाइट है और R E Q request response basically R E Q R E S dot in, इस पर आप फेक डेटा से ट्राई कर सकते हो। GET ट्राई करो, POST ट्राई करो, PUT ट्राई करो, ये सारी ट्राई करो, क्योंकि इसके बाद इसके बाद हम खुद का सर्वर बना के टेस्ट करेंगे, ठीक है। तो ये डमी api यूज़ नहीं करेंगे, हम अपना खुद का जेसन सर्वर यूज़ करेंगे। उसके अंदर हम प्रॉपर मैं आपको समझाऊंगा अच्छे से सारे HTTP method, ठीक है, जब हम कर्ल सीखेंगे। तो ये है पूरी वीडियो, आ, ये था हमारे different HTTP method. I have, I hope आपको समझ में आया। हेड में कुछ नहीं है, देखो हेड अगर मैं करूँगा ना तो ये सिर्फ हेडर इन्फॉर्मेशन देगा। देखो बॉडी खाली, कुछ नहीं आया, सिर्फ हेडर आया वापस, ठीक है। तो हेड, हेड सिर्फ की वैल्यू देता है, मेटा इन्फॉर्मेशन देगा। ट्रेस अगर आप यूज़ करोगे, यहाँ पे trace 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 है ही नहीं, ट्रेस है T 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 है ही नहीं, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, पोस्टमैन ट्रेस सपोर्ट नहीं करता वैसे तो, but trace generally return the traces of the request की बेसिकली कहाँ कहाँ से रिक्वेस्ट होके आ रही है उसको करता है, चेक करता है, ठीक है। तो हो गए टास्क यही है guys, get request, post request, put request, सब कुछ पोस्टमैन में ट्राई करो, मैनुअली सबके स्टेटस चेक करो यहाँ पे आके, ठीक है, ये वाले, इससे आपको अच्छे से मिल जाएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर और फिर हम अच्छे से सीखेंगे कर्ल, कर्ल के बाद फिर हम rest assured डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय।